जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 जनवरी और 6 जनवरी के कुंभ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए जनवरी माह के ये दो दिन कैसे रहने वाले हैं, जानेंगे इन दो दिनों के बारे में सब कुछ विस्तार से। आपका व्यापार कैसा होगा, आपका पारिवारिक जीवन, आपका स्वास्थ्य, शिक्षा, प्रेम संबंध, सभी के बारे में विस्तार से बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास ही बने घंटी के बटन को भी दबा दें, इससे हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेगी। तो चलिए जान लेते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि है, नक्षत्र कैसे होंगे, योग क्या बन रहे हैं। तो पाँच जनवरी की बात करते हैं। शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि है और अश्विनी नक्षत्र आज रहेगा। आज सिद्ध नाम का योग बन रहा है और ये योग सुबह तक है, उसके बाद साध्य नाम का योग बनेगा। इस दिन सूर्य धनु राशि पूर्व षाढ़ा नक्षत्र में है और चंद्रमा मेष राशि में है। 6 जनवरी की बात करते हैं। 6 जनवरी शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि है और भरणी नक्षत्र रहेगा। साध्य नाम का योग है। सोमवार का ये दिन है और चंद्रमा रात्रि तक, रात साढ़े आठ बजे तक मेष राशि में रहेंगे। सूर्य धनु राशि पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में ही है। तो ये इन दो दिनों के नक्षत्र की बात रही और इन्हीं के आधार पर अब हम जानेंगे कि ये जो दो दिन हैं ये किस तरह से आपके लिए विशेष हो सकते हैं और कहाँ-कहाँ आपको सावधानी बरतनी होगी। दोस्तों, चंद्रमा की स्थिति तो बहुत ही अच्छी है। चंद्रमा आपके दूसरे भाव में है, तीसरे भाव में है। तीसरा भाव जो होता है वो पराक्रम का भाव होता है। मेष राशि में चंद्रमा है तो दोनों ही दिन चंद्रमा आपके पराक्रम भाव में बैठे हुए हैं, जहां चंद्रमा की स्थिति बड़ी अच्छी होती है। तो यहाँ इन दोनों ही दिनों में आपका जो पराक्रम है वो देखने लायक होगा। इस समय आप अपनी ज़िंदगी में अगर कोई लंबे समय से किसी समस्या, कोई समस्या चली आ रही थी तो आप देखेंगे कि वो समस्या आपकी सुलझती हुई नज़र आ रही है। और इस समस्या का देर से सुलझने का कारण शायद आपकी एक दूसरे के साथ असहमति हो। तो चाहे कुछ भी हो, लेकिन अभी जो वक्त है वो अच्छा वक्त है, खुशी मनाने का वक्त है और आप, आपको ये एहसास होगा कि ज़िंदगी आपकी सही दिशा में जा रही है। तो इस समय का आपको आनंद उठाना है। ये समय ऐसा होगा कि जब आप अपने शौक़ पूरे करेंगे, अपने परिवार के शौक़ भी पूरे करेंगे। ये समय आपके लिए बड़ा ही उत्तम समय होगा, आपकी महत्वाकांक्षाओं की प्राप्ति का समय होगा। आप अचानक ही सामाजिक संबंधों से आपको व्यावसायिक लाभ होने का योग भी बना हुआ है और अपने इस तरह के प्रयोग से आपकी छवि अच्छी रहने वाली है। व्यावसायिक संबंध और अधिक मजबूत होने वाले हैं। इस समय आप देखेंगे कि कि ये जो वक्त होगा ये आपके लिए आर्थिक तौर पर बहुत ही बढ़िया रहेगा।
आपका जो वक्त है भाई बहनों के साथ भी बीतेगा और आप अपने परिवार के साथ, अपने भाई बहनों के साथ कहीं बाहर घूमने भी जा सकते हैं। ये समय अपने दोस्तों के साथ आ, समय बिताने का भी है। आप कहीं बाहर दोस्तों के साथ भी जा सकते हैं और जीवन साथी के साथ भी। इस समय आपको अपने जीवन साथी का भी पूर्ण सहयोग मिलता हुआ दिखाई दे रहा है और भाग्य में वृद्धि के प्रबल योग बने हुए हैं। प्रेम जीवन में भी आपको सफलता के योग बने हुए हैं। इस समय जो आपके खर्चे होंगे वो नियंत्रण में रहेंगे और ये एक बड़ी खुशी की बात होगी कि जो खर्चे हैं वो नियंत्रण में होंगे, जिससे आप आर्थिक रूप से समृद्ध होंगे। आपके कार्यक्षेत्र में आपका कोई सीनियर इस समय आपसे किसी तरह की सलाह मान सकता है, जिससे अपनाकर आप कुछ अच्छा काम कर पाएंगे और उसका आपको उचित लाभ भी होगा। तो ये समय आपके लिए कई तरह से विशेष रहने वाला है। अगर आप में से कुछ लोग अपने करियर को लेकर कुछ दुविधा में हैं कि क्या करना चाहिए या क्या नहीं, तो आप अपनी जो सोची हुई योजनाएं हैं या अपने जो कार्य आप करते हैं उस पर एक बार फिर से विचार करें और अच्छा होगा कि किसी की सलाह आप ज़रूर लें अगर आप दुविधा में हैं, ताकि आप सही समय पर सही निर्णय ले पाएँ। जो काम आपके रुके पड़े थे वो अब आपके कार्य धीरे धीरे पूरे होने शुरू होंगे। अगर कोई सरकारी काम आपका रुका था तो वो किसी उच्च अधिकारी की सहायता से अब आपका पूरा होने वाला है। ये समय आप एक चीज़ का ध्यान ध्यान ज़रूर रखें कि इस समय किसी के साथ अगर वाद विवाद की स्थिति होती है तो उससे बचने की कोशिश आपको पूरी करनी है, क्योंकि अगर ऐसी स्थितियां बनती हैं तो वो भयंकर रूप ले सकती है। तो इस चीज़ों से आपको थोड़ा सावधानी ज़रूर रखनी है। बस आपको अपने लक्ष्य पर नज़रें बनाए रखनी है। आर्थिक मोर्चे की बात करें तो आर्थिक मोर्चे पर आप किसी के कहे में ना आए। अगर कोई कुछ लुभावना आप, आपको अवसर देता है तो उसकी आप कहने में नहीं आना है। आपको बस अपने दिल की सुननी है, जो आप करना चाहते हैं वो आपको करना है। आपने जो फैसले लिए हैं वो अच्छे ही हैं, तो अपने लिए फैसलों पर संदेह ना करें और अपने फैसले पर अड़े रहें, क्योंकि जो भी आप फैसला लेंगे वो आपके लिए अच्छा ही साबित होगा, आपके आर्थिक रूप से समृद्धि करने वाला होगा। ये समय आपके निवास स्थान बदलने की भी संभावना बनी हुई है। या तो आप अपना पुराना घर छोड़कर नए घर में जा सकते हैं, तो जो स्थान परिवर्तन है उसकी संभावना काफ़ी दिखाई दे रही है, परिवर्तन के संकेत हैं, तो इसका आप आनंद लें। नया परिवेश आपको अच्छा लगेगा और इसका भरपूर आनंद भी आप उठा पाएंगे। अगर आप बिजनेस करते हैं तो ये जो समय होगा यहाँ आप अपनी बातों को, अपनी जो योजनाएं हैं उन्हें सही ढंग से आप लोगों को समझा पाएंगे, जिससे आपके लिए और अधिक लाभ के योग बनेंगे और यहाँ नई सहभागिता होने की उम्मीद भी आपकी बनी हुई है। लोगों का आप पर विश्वास इस समय बढ़ेगा, भरोसा आपका बढ़ेगा।
साइंस और रिसर्च की फ़ील्ड से जुड़े लोगों के लिए इस समय कोई नया प्रोजेक्ट मिल सकता है तो ये उनके लिए भी बड़ा उत्तम दिन है। पुराने काम आप इन दो दिनों में बड़ी ही आसानी से निपटा सकते हैं, क्योंकि जो आपके काम करने की गति होगी वो बहुत अच्छी होगी। आप ऊर्जा से भरे होंगे और अपने सभी कार्यों को आप समय से पूरा कर पाएँगे। तो आप इस समय अपने जो पुराने अटके काम हैं उनको भी इस समय निपटा सकते हैं। इस समय कोई आपका मित्र या कोई व्यक्ति आपकी मदद के लिए भी आगे आ सकता है। अब बड़ों का दिया हुआ सुझाव आपके इन दो दिनों में बड़ा काम आने वाला है। किसी भी कार्य को लेकर अगर कोई सुझाव देता है तो उसके सुझाव को आप ज़रूर सुने, अच्छा लगे तो उसे काम में भी लाएँ। ये समय परिवार के सम, साथ समय बिताने के लिए बेहद अच्छा रहेगा और आपका मन भी काफ़ी प्रसन्न रहेगा। ये समय आपके लिए कुछ नया करने का भी है, तो हो सकता है आप अपने व्यापार में कुछ नया करना चाहें, कुछ नए तरीकों से आप अपने व्यापार का विस्तार करना चाहें, तो ऐसे भी आइडियाज़ आपके दिमाग में इन दो इन दो दिनों में आ सकते हैं। तो ये समय आपके लिए एक अच्छी योजनाएँ बनाने का है। भले ही आप उन योजनाओं पर काम बाद में करें, लेकिन आप अच्छी योजनाएँ इस समय बना सकते हैं। तो ये समय बेहद खास आपके लिए बना हुआ है। एक बात का ध्यान और रखना है, अगर आप कोई डील करने जा रहे हैं अपने बिजनेस में, अपनी नौकरी में, तो आपको कम शब्दों का इस्तेमाल करना है, यानी उतने ही शब्दों का इस्तेमाल करना है जितने से काम चल सकता है। बहुत अधिक बोलकर आप अपना इम्प्रेशन ख़राब ना करें तो अच्छा रहेगा। अब बात करते हैं आपके प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन और परिवार के बारे में। तो यहाँ प्रेम जीवन आपका ठीक ठाक रहेगा। आपका आकर्षण इस समय किसी की तरफ हो सकता है, तो अपने आप को मजबूत बनाकर रखना है और ऐसे हालत में हालात में आपको सोच समझकर कोई भी निर्णय लेना है। लंबे समय से चली आ रही दोस्ती इस समय प्रेम में परिवर्तित हो सकती है और ये आपकी आत्मा और कल्पना को नई ऊंचाइयों तक लेकर जा सकती है। आपको अपने प्यार की देखभाल यहाँ ज़रूर करनी होगी। जहाँ तक हो सके किसी भी प्रकार का मतभेद आपको नहीं होने देना है, उनका निपटारा आपको बातचीत से करना है। पारिवारिक जीवन की बात करें तो परिवार के साथ तो आपका इस समय बहुत ही मधुर रिश्ता बना रहेगा। ये समय आप अपने परिवार की इच्छाओं को पूरा करेंगे, परिवार के शौक को, जो परिवार के सदस्य हैं उनके शौक शौक जो होंगे, जिस चीज़ की उनको आवश्यकता होगी, आप उन चीज़ों की खरीदारी इस समय करेंगे। कुंभ राशि के लोग बेशक कंजूस माने जाते हों, बाहर के लिए कंजूस माने जाते हों, लेकिन घर के लिए वो खर्चे वाले होते हैं। अपने ऊपर भी खर्चा करेंगे और अपने परिवार वालों के ऊपर भी खर्चा करेंगे। तो परिवार का माहौल तो बहुत ही खुशनुमा रहेगा। साथी के साथ भी, परिवार के सदस्यों के साथ भी, माता पिता के साथ, भाई बहनों के साथ, सभी के साथ अच्छा ये दो दिन आपके बीतने वाले हैं। तो इन दो दिनों का आपको भरपूर लाभ उठाना होगा। अब बात करते हैं आपके स्वास्थ्य के बारे में। तो एक तो आपको रोड पर चलते समय ध्यान रखना होगा, ख्याल रखना होगा, वाहन चला रहे हो या ना चला रहे हो, लेकिन ध्यान रखें, तेज वाहन चलाने से खुद को दूर रखें, दूसरों को भी खतरे में ऐसे आप डाल सकते हैं। इसीलिए विवेक युक्त, समझदार और सतर्क होकर वाहन चलाएं और रोड पर भी इसी तरह से चलें, क्योंकि ये समय आपको सावधानी का समय रहेगा। इस समय आपको रोज़मर्रा के काम करने पड़ेंगे, तो हो सकता है ये सतर्क रहकर आपको एक एक कदम रखना होगा। सीढ़ियों पर चलते समय सावधानी बरतनी होगी। तो अगर आप सावधानी रखते हैं तो ये दिन आपके लिए बहुत ही उत्तम दिन कहे जा सकते हैं। विद्यार्थियों की हम बात करते हैं तो इस समय जो टेक्निकल फील्ड से जुड़े लोग हैं या फिर विज्ञान से जुड़े लोग हैं, साइंस से जुड़े लोग, उनके लिए बहुत अच्छा समय ये रहेगा। इस समय उनकी पकड़ अच्छी बनेगी अपने सब्जेक्ट पर। बाकी विद्यार्थियों के लिए भी ठीक ठाक समय रहेगा, कोई ऐसी परेशानी दिखाई नहीं दे रही है। नियमित दिनचर्या आपके लिए रहने वाली है। तो दोस्तों, ये हमने बात की 5 और 6 जनवरी के कुंभ राशिफल के बारे में। अगली वीडियो में मिलेंगे अगले दो दिन के राशिफल के साथ। तब तक हमारी इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर करें। धन्यवाद।